यूटूब एब पर घंटी बजाओ और खबरे अभी तक की हर खबर की अपडेट पाओ बेरोजगारी का तंश ऐसा है कि ये यूवा गोबर उठाने से भी गुरेच नहीं कर रही है पर उन्हें इसके लिए भी अपमान छेलना पड़ रहा है रिवारे जिले में MSC, BAC, BAD, MA और BTEC पास 500 से अधिक बेरोजगारी यूवाओं ने सक्षम यूवाय यूजना में पंची करन कराया हुआ है इनमें से 200 से अधिक यूवाओं को DRDA ने गाओं में जाकर जैविक खाद के प्लांट तयार करने का काम दिया है जैविक खाद के बारे में जानना और उसके प्लांट तयार करना एक अच्छी सोच है लेकिन बेटियों और दिव्यांग बेरोजगारों से घर से गोबर उठवाना कहां तक जायज है इतना ही नहीं जब ये गोबर उठाने से मना करते हैं या किसी अभर्दृता की शिकायत करते हैं तो सरपंच से लेकर प्रशासन से उनको यही धमकी मिलती है कि रिलिव कर दिये जायोगे इससे परशान होकर प्रदेश भर से पंचीकरन कराने वाले 42,523 में से 30,378 सक्षम युवाओं ने काम ही छोड़ दिया है तो गोबर उठाने को मजबूर हो रही है प्रदेश के पढ़े लिखी युवा और साथी युवाओं के साथ में मज़ाग जो है से माना जा रहा है क्योंकि अच्छे पिढ़े लिखे युवा जो है उनको आज गोबर उठाने के लिए विवश्च किया जा रहा है सक्षम युवा यूजना बनाई गए सरकार के और से जो अब मज़ाग बन कर रहे गई है तो आपको बताने की पढ़े लिखे युवाओं को गोबर उठाने के लिए प्रेडित किया जा रहा है यहाँ पर दरसल जैविक खाद बनाने के लिए इन युवाओं को कहा गया उसके लिए जो है प्लांट भी लगाने के लिए कहा गया लेकिन इसके साथ ही जब युवा फील्ड में होते हैं उनके साथ किसी अभदरता की शिकात यह वो करते हैं तो सरपंच उसे लेकर प्रशासनिक अधिकारी तक उन्हें रिलीव करने की धमकी देते हैं ये तस्वीरे हम आपको जो दिखा रही है ये पढ़े लिखे युवा है प्रदेश के जिन्हें गोबर उठाने के लिए विवश होना पढ़ रहा है और जो सक्षम युवा यूजना शुरू की गई सरकार की और से ये अब मजाक बन कर रहे गई है दिव्यांगो को यहाँ पर गोबर उठाने के लिए दिव्यांगो को भी लगाया गया है और ऐसे में जो सरकार के और से कहा गया युवा उजना ये शुरू की गई सक्षम युवा उजना शुरू की गई जिससे की पढ़े लिखे युवाओं को रोजगार देने की बात थी तो अब कहीं न कहीं इन तस्वीरों से जो साफ हो रहा है कि ये युवा उजना सक्षम कुई युवा जो है वो आज प्रदेश में बेरोजगारी की इस हद तक तक बेरोजगारी जो है पड़ गई है कि गाउं में गोबर तक उठाना उने पड़ रहा है झाल